सो गाइज आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि अगर आप जो अपने Instagram account को permanently के लिए अगर आप जो है डिलीट करना चाहते हो तो कैसे आप जो है डिलीट कर सकते हो। आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं, तो चलिए हम आपको बता दें क्या प्रोसेस आपको करना होगा। तो इसके लिए आपको अपने इंस्टाग्राम को कुछ इस प्रकार जब आप ओपन करोगे तो आप में करंट में कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को भी आ जाएगा, जैसे आप इस समय देख सकते हो। इसके बाद आपके अपने इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर जब यहाँ पर आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आप में जो है कुछ इस तरह का जो ऑप्शन आप में जो है देखने को आ जाएगा। जब आप इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को आ जाएगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन लिख के आ जाएगा कुछ इस तरह थ्री डॉट का। जब आप इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर होगा क्या कि आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन लिखेगा और यहाँ पर ऑप्शन लिख के आ जाएगा अकाउंट सेंटर का। तो आप जब अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में डायरेक्टली देखने को भी आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन लिख के आ जाएगा पर्सनल डिटेल्स का। जब आप इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पर आप क्लिक कर दोगे तो आप में होगा क्या कि आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन लिख के आ जाएगा और यहाँ पर ऑप्शन लिख के आ जाएगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का। तो आपको जो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन लिख के आ जाएगा डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन का। तो आपको करना क्या होगा, इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। जब यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी जो आईडी होगी यहाँ पर देखने को बाद जाएगी, तो आपको अपनी आईडी को कुछ इस तरह आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद यहाँ पर आप मैं देख सकते हैं कुछ इस तरह का ऑप्शन लिख के आ जाएगा। अब इसके बाद अगर आप जो है कुछ दिनों के लिए डीएक्टिवेट करना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि कुछ दिनों के लिए अपने जो भी इंस्टाग्राम आईडी को हम बंद करें तो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि जो हम अपने आईडी को जो है permanently के लिए हम जो है डिलीट करना चाहते हो तो हम करेंगे क्या, सेकंड वाले ऑप्शन पे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन लिख के आ जाएगा कंटिन्यू का। जब आप इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको डिलीटिंग your Instagram account, तो यहाँ पर कौन सा रीजन आपको दे देना, जो भी आप रीजन देना चाहते हो तो यहाँ पर आप जो है मैनेज यहाँ पर कर सकते हो। तो यहाँ से आप जो है दूसरा रीजन, जो भी आप रीजन देना चाहते हो यहाँ से आपको रीजन दे देना है। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन लिख के आ जाएगा कंटिन्यू का, तब आपको इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन में क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन लिख के भी आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन होगा, आपको इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको करना क्या होगा, आपकी जो आईडी है उसका पासवर्ड यहाँ पर आपको जो डाल देना होगा। तो हमने अपने आईडी का जो भी पासवर्ड है यहाँ पर डाल दिया, तो आपको भी पासवर्ड को डाल देना। अगर आपको पासवर्ड नहीं मालूम है तो यहाँ से आप न्यू पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो फॉरगेटन करके। तो हमने पासवर्ड को क्रिएट कर दिया है, यहाँ पर डाल दिया है। इसके बाद यहाँ पर हम कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर दोबारा यहाँ पर कंफर्म लिख करने के लिए कहेगा कि आपका जो अकाउंट, जैसे आप आज है, मतलब आज जितनी भी तारीख है, आज जैसे ग्यारह तारीख है, तो आपका तीस दिन के अंदर अगर आप अपने इस आईडी को लॉगिन नहीं करोगे तो आपका जो आईडी है डिलीट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, डिलीट अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और आपको जो इस आईडी को जो है तीस दिन के अंदर आपको लॉगिन नहीं करना है। डायरेक्टली आपका जो Instagram account है डायरेक्टली आपका जो डिलीट हो जाएगा। करंट में देख सकते हो डिलीट हो गया, हमारा दूसरा आईडी जो है यहाँ पर खुल गई है। तो वैसे आप बहुत आसान तरीके से अपने जो इंस्टाग्राम पे अगर आप जो है permanently account को डिलीट करना चाहते हो तो ऐसे आप जो डिलीट कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।